तो दोस्तों कैसे हो आप लोग, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे सोलर प्लांट पे जो सब्सिडी मिलती है या मिलती थी, उसमें एक बड़ा अपडेट आया है एमएनआरई की तरफ से। मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी ने एक कुछ फेरबदल किए हैं स्कीम्स में कि जो लोगों को आसानी हो सके सब्सिडी लेने में और सोलर प्लांट लगवाने में, क्योंकि पिछले कुछ सालों से जो नए कानून बन रहे थे या लागू हो रहे थे उसमें बहुत सारी दिक्कतें लोगों को सामना करना पड़ रहा था दिक्कतों का कि वो प्लांट लगवाने को भी राज़ी नहीं हो रहे थे और उनको जो सब्सिडी है वो भी मिलने में बहुत देरी लग जाती थी। तो इसी के बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। तो पहले क्या होता था कि जो भी सब्सिडी है वो कंपनियां देती थी, यानी कि कंपनियों को इम्पैनलमेंट की जाती थी, कंपनियों की रजिस्ट्रेशन की जाती थी। मान लो कि अगर पंजाब की बात करें तो पीएसपीसीएल जो बिजली बोर्ड है वो कंपनियों की रजिस्ट्रेशन करता था, तो उन रजिस्ट्रेशन के बिहाफ पे इम्पैनलमेंट की जाती थी। इम्पैनलमेंट जिन कंपनियों की होगी, मान लो कि 200 कंपनियां रजिस्टर्ड हैं, तो अगर आपको सब्सिडी लेनी है तो आपको उन्हीं 200 कंपनियों में से किसी एक को चूज़ करना पड़ेगा प्लांट लगवाने के लिए। दूसरा क्या मेन इशू आ रहा था कि जो सब्सिडी है, एक्चुअली जो आधार कार्ड बनाया था तो डीबीटी का जो सिस्टम लागू हुआ था, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, कि जो सब्सिडी किसी भी तरह की कोई भी डिपार्टमेंट अगर देता है तो वो डायरेक्ट कस्टमर के अकाउंट में जानी चाहिए, वो लागू नहीं किया गया था सब्सिडी में। तो क्या होता था कि जो भी कंपनी रजिस्टर्ड थी वो पूरे पैसे जितने भी प्लांट का अमाउंट बनता था, मान लो आप 2 लाख रुपए का प्लांट लगवाते हो और उसमें से साठ हज़ार रुपये अगर सब्सिडी है तो आपको वो साठ हज़ार रुपये काट के प्लांट की जो पेमेंट है वो आपको पे करनी पड़ती थी। लेकिन उसमें कुछ क्लियर नहीं हो पाता था कि आपको कितनी सब्सिडी मिली है या आप कैसा प्लांट लगवा रहे हैं, कौन सा प्रोडक्ट चूज़ कर रहे हो। तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो क्लियर नहीं थी कस्टमर के लिए कि हम एक सब्सिडी वाला सोलर प्लांट लगवा सकें। दूसरा एक और इशू जो आ रहा था वो ये इशू था कि जो सब्सिडी थी वो कंपनियों के, क्योंकि जो कंपनियां काट के लगाती हैं तो उनको भी तो मिलेगी, उनको मिलने में बहुत सारा टाइम लग जाता था, एक साल या छः महीने या आठ महीने। तो जब आ, किसी कंपनी को पता है कि उसने साठ हज़ार रुपये दो लाख के पीछे मान लो साठ हज़ार रुपये सब्सिडी देनी है या पचास हज़ार देनी है, अपनी जेब से अगर वो काट के दे रहा है तो उसको अगर वो एक साल बाद मिलेगी तो वो कैसे लोगों को ये बता पाएगा कि भैया आप सब्सिडी वाले प्लांट लगवाओ। तो मोस्टली वेंडर जो हैं वो नहीं लगा पाते थे सब्सिडी के प्लांट और लोगों को इसका बेनिफिट नहीं मिल सकता था। तो अभी हम बात करेंगे कि अभी नया चेंज क्या हुआ है। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके काम की बातें, आपके फ़ायदे की बातें आपको बताता रहूँगा, इसी तरह की वीडियो आगे भी आती रहेंगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं।
जो मेजर चेंज हुआ है वो ये हुआ है कि एक तो जो इम्पैनलमेंट वाला सिस्टम है उसको ख़त्म कर दिया जाए, यानी कि ख़त्म इन द सेंस कि वो चलता भी रहेगा लेकिन एक और भी दूसरा ऑप्शन रख दिया जाए कि कस्टमर जो है वो खुद भी प्लांट लगा सके। मोस्टली क्या है कि अब आपको किसी कंपनी से ही प्लांट लगवाना पड़ेगा तभी आपको जो सब्सिडी है वो मिल पाएगी। तो अभी क्या चेंज कर दिया है कि जो भी प्लांट है वो आप चूज़ करोगे आपने किससे लगवाना है, चाहे वो कंपनी रजिस्टर्ड हो चाहे वो नहीं हो। अगर आप खुद लगाना चाहते हो तो आप खुद भी लगा सकते हो, अगर आपको लगाना आता है। मान लो अगर आप टेक्निकल हो या आपका कोई नोन है बंदा, कोई इलेक्ट्रिशियन है जो जानता है ये काम करना, तो आप मटेरियल खुद अलग से परचेज करके आप खुद भी प्लांट इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आप खुद नहीं कर सकते तो भी आप किसी भी कंपनी से ये प्लांट लगवा सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि वो रजिस्टर्ड है या वो रजिस्टर्ड नहीं है। तो इसमें क्या फ़ायदा होगा कि आप खुद तय कर सकते हो कि आपको प्लांट की कॉस्ट कितनी पड़ेगी, क्योंकि कंपनियों ने जो बता दिया आपको वही पे करना पड़ेगा अगर आपको सब्सिडी लेनी है तो। तो लेकिन इसमें क्या है कि आप कंपेयर कर सकते हो कि आपको बाहर से सामान कितने का मिल रहा है और अगर आप किसी से वो इंस्टॉल कराते हो प्लांट तो वो आपको टोटल कितने में पड़ेगा। आपको सब्सिडी फिर भी मिलेगी अगर आप खुद प्लांट लगाते हो। एमएनआरई ने ये क्लियर कर दिया है कि अगर आप खुद प्लांट इंस्टॉल करते हो तो आपके प्लांट की एक फ़ोटो, जो लगा हुआ प्लांट है उसकी एक फ़ोटो ही काफ़ी है आपको सब्सिडी दिलाने के लिए। तो ये जो बड़ा चेंज हुआ है इससे क्या होगा कि मोस्टली जो कंपनियां हैं वो सब्सिडी काट के देती थी, वो चीज़ अब चेंज हो जाएगी। अब सब्सिडी डायरेक्ट आपके अकाउंट में आएगी। अगर आप एक प्लांट इंस्टॉल करते हो, आपने प्लांट कहीं से भी मटेरियल लिया, हाँ एक चीज़ ज़रूर है कि जो आप मटेरियल यूज़ करोगे, जो भी पैनल आप इन्वर्टर आप यूज़ करोगे वो एम एन आर ई से अप्रूव्ड होना चाहिए। अप्रूव्ड होना ज़रूरी है, लेकिन आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो। आपने प्लांट लगवाया, आपने उसकी जो भी फॉर्मेलिटीज़ है उसकी फ़ोटो प्लांट की और उसकी एक कंप्लीशन रिपोर्ट वगैरह जो भी अभी आने वाले टाइम में आपको पता चल जाएगा, मैं भी अपडेट कर दूंगा। वो आपको डॉक्यूमेंट्स या तो लेटर के मीडियम से या फिर आपको ऑनलाइन वेबसाइट पे सबमिट करना है अपने अकाउंट डिटेल्स वगैरह के साथ, तो वो आपको जो सब्सिडी है वो आपके अकाउंट में डायरेक्ट मिल जाएगी। दूसरा एक जो आ, इसमें इशू था नेट मीटरिंग का, कि अगर आपको नेट मीटरिंग करानी है, आपको ऑन ग्रिड प्लांट लगाना है, तो आपको प्लांट किसी कंपनी के थ्रू ही लगाना पड़ेगा, चाहे आपको सब्सिडी लेनी है चाहे नहीं लेनी है। एक तो सब्सिडी का पार्ट था वो तो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको बिना सब्सिडी वाला प्लांट भी लगवाना है तो भी आपको किसी कंपनी से इसलिए लगवाना पड़ता था क्योंकि आप नेट मीटरिंग डायरेक्ट नहीं करवा सकते। वो भी अभी सिस्टम चेंज होने जा रहा है कि अब आप अगर खुद भी प्लांट लगवाते हो तो भी आपको नेट मीटरिंग की सर्विस मिलेगी। हालांकि एम एन आर ई ने तो मेंशन किया है कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर नेट मीटरिंग हो जानी चाहिए, पर अभी देखते हैं कि अगर ये इम्प्लीमेंट होता है तो किस प्रकार से जो बिजली बोर्ड हैं, जो डिस्कॉम्स हैं वो कर पाते हैं, क्योंकि पंजाब में तो वैसे मोस्टली एक महीना डेढ़ महीना भी लग जाता है प्लांट को नेट मीटरिंग से कनेक्ट करने में, सिंक्रोनाइज करने में। तो अभी देखते हैं कि पंद्रह दिन में अगर हो पाता है तो ये बहुत एक बड़ा मेजर चेंज होगा अगर पंद्रह दिन में नेट मीटरिंग हो जाए। और जो सब्सिडी की बात है, अगर आप सब्सिडी वाला प्लांट लगाते हो तो एम एन आर ई ने ये भी स्पेसिफाई किया है कि जो भी सब्सिडी की अमाउंट होगी वो तीस दिन के अंदर आपको आपके अकाउंट में मिल जाएगी। सब्सिडी की जो अमाउंट है वो पहले तीन किलोवाट पे, अगर तीन किलोवाट तक का कोई प्लांट लगवाता है तो उसको 40% सब्सिडी मिलेगी, और अगर चार से दस तक का प्लांट लगवाते हो तो आपको बीस परसेंट सब्सिडी मिलेगी। लेकिन जो भी छः चार से ऊपर का प्लांट होगा, अगर छः किलोवाट का प्लांट है तो पहले तीन पे आपको चालीस परसेंट मिलेगी, आगे के तीन पे बीस परसेंट मिलेगी। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अभी पहले क्या था कि जो भी सब्सिडी का रेट है, एक रेट डिसाइड होता है कि किसका चालीस परसेंट मिलेगी, बीस परसेंट किस चीज़ का मिलेगी, कितनी अमाउंट का, वो रेट अभी डिसाइड होने बाकी है। मे भी हो सकता है कि जो एम एन आर ई की स्टैंडर्ड रेट लिस्ट होती है वही यहाँ पे लागू हो, जो भी उसका रेट होगा। मान लो कि फॉर एग्जांपल अगर पचास हज़ार पर किलोवाट का रेट एम एन आर ई निकालता है तो आपको पहले तीन किलोवाट पे पचास हज़ार का चालीस परसेंट और बाकी के दस किलोवाट तक पचास हज़ार का बीस परसेंट सब्सिडी आपको मिल सकती है अगर ये इम्प्लीमेंट होता है तो। तो अभी एक बात ये भी है कि पैनल्स के जो रेट हैं, जो बीसीडी लागू होने जा रही है, मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि 40% बीसीडी इंपोर्टेड पैनल्स पे और इंडियन पैनल्स का जो सेल इंपोर्ट होगा या जो भी इंपोर्ट होगा बाहर से, वो सोलर सेल पे 25% ड्यूटी जो है वो लगने जा रही है। लेकिन थोड़ा उसका ये फ़ायदा होगा सब्सिडी का कि जो अभी पैनल्स महंगे होंगे एक अप्रैल से, जो पैनल्स के रेट बढ़ेंगे वो थोड़ा सब्सिडी वाली अमाउंट से कवर हो जाएगा, पर लोग फिर भी डीमोटिवेट नहीं होंगे। लोगों को ये नहीं लगेगा कि भाई इतना महंगा हो गया, अब पाँच साल तो या सात साल इसको फ्री होने में लग जाएंगे। वो बात जो है वो अभी क्लियर हो जाएगी थोड़े दिनों में कि जो रेट है जिस पे सब्सिडी मिलनी है वो रेट कितना होगा, एम एन आर ई क्या रेट निकालता है उसका। और ये जो स्कीम आज अपडेट जो हुई है, जो नई स्कीम आई है ये कि आप डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र कस्टमर को मिलेगा, कस्टमर के अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट जाएगा सब्सिडी का है, वो कितने दिन में इम्प्लीमेंट होता है ये भी अभी देखना पड़ेगा कि उसको इम्प्लीमेंट होने में एक महीना लगेगा या डेढ़ महीना लगेगा। लेकिन हाँ, ये एम एन आर ई ने क्लियर ज़रूर कर दिया है कि ये चीज़ होने जा रही है। आप खुद भी प्लांट लगवा सकते हो, आप अपनी मर्जी की कंपनी से प्लांट लगवा सकते हो, आप खुद सब्सिडी ले सकते हो और आप खुद नेट मीटरिंग करवा सकते हो। तो जो भी इससे जुड़ी अगली खबर आएगी या अगला कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी या जब भी इसका प्रोसेस लागू होगा, ये पूरे देश में लागू होना है, तो हर स्टेट का, पंजाब का, हरियाणा का थोड़ा अलग अलग सिस्टम हो सकता है। तो जैसे ही कोई अगली खबर आती है मैं आपको इसी चैनल पे ज़रूर अपडेट करूंगा। तो इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहेंगी। जो भी इसके बारे में आगे की अपडेट आएगी वो आपको अगली वीडियो में मिल जाएगी। Thank you.